Hi everyone, my name is Risav Sharma and जैसा कि आप सभी को पता है कि सीमैट का एग्ज़ाम ओवर हो गया है, रिज़ल्ट भी अनाउंस हो चुका है तीन चार दिन पहले। अब जिनको कॉलेज मिल गया है well and good, congratulations. But जो ऐसे बच्चे हैं जो सेटिस्फाइड नहीं है अपनी परसेंटाइल से, या फिर जो आगे कैट के लिए प्रिपेयर करना चाहते हैं और अच्छा बी स्कूल टारगेट कर रहे हैं, ये वीडियो उन्हीं के लिए है। तो चलिए शुरू करते हैं। तो फर्स्ट सेक्शन मैंने डेली टास्क का रखा है। I know कि बहुत सारे लोग इस इस सेक्शन को इग्नोर कर देते हैं, डेली प्रैक्टिस नहीं करते हैं और मतलब उन्हें इस गलती का एहसास एग्ज़ाम के टाइम तक हो जाता है। ये गलती आप ना करिए। शुरू करते हैं क्वांट्स के सेक्शन से। तो पहले तो आपको स्पीड मैथ्स की प्रैक्टिस करनी है, बहुत अच्छे से प्रैक्टिस करनी है, बिकॉज आपको पता है कि कैट एक स्पीड बेस्ड एग्ज़ाम है और अगर आप स्पीड मैथ्स की प्रैक्टिस नहीं करते हो तो जो आपका टाइम रफ कैलकुलेशन में जाएगा एग्ज़ाम के टाइम में, उसमें आप एक एक्स्ट्रा क्वेश्चन सॉल्व कर सकते हो और आपको कैट में पता है एक एक्स्ट्रा क्वेश्चन की क्या कीमत है। तो आपको स्पीड मैथ्स की प्रैक्टिस करनी है, बीस मिनट बहुत हैं, डेली करो, बट करना डेली है, भले भी तुम बीस ना कर पाओ दस करो, बट डेली करना है, ठीक है। आपको एक फार्मूला बुक मेंटेन करनी है। उसका सिंपल सा रीज़न है कि मतलब बहुत सारे ऐसे क्वेश्चंस होते हैं जिसमें फार्मूलाज भी अप्लाई होते हैं और मतलब उस फार्मूला को लगाने के बाद आपका क्वेश्चन बहुत ही ज़्यादा फ्लोलेस तरीके से निकल जाता है। तो एक फार्मूला बुक मेंटेन करो जो आपके रिवीजन के भी काम आएगी एग्ज़ाम के टाइम पे। तीसरा पॉइंट है कि एक क्वेश्चन बैंक मेंटेन करना है। क्वेश्चन बैंक में आप किस तरह के क्वेश्चन रखोगे ये सिंपल है। एक क्वेश्चन आपने लगाया और मतलब दो बार लगाया, तीन बार लगाया, चार बार लगाया और वो क्वेश्चन आप फिर भी नहीं कर पाए, उस क्वेश्चन को आपको एक सेपरेट ए फोर नोटबुक बना लेनी है, उसमें वो क्वेश्चन लिख देना है। क्वेश्चन सेपरेट पेज पे, आंसर सेपरेट पेज पे, और ऐसे लिखना कि आंसर आपको ना दिखे जब आप दोबारा उसका रिवीजन करो। इससे क्या होगा कि आपके कॉन्सेप्ट्स और स्ट्रांग होंगे और स्पेशली उस जगह पे जो आपका लैक हो रहा है, जो क्वेश्चंस आपको आ नहीं रहे हैं। ओके, फोर्थ पॉइंट है कि नोट्स मेंटेन करने हैं, बट ये पर्सन टू पर्सन डिपेंड करता है, ये ऑप्शनल है, टोटली ऑप्शनल है। अगर आपको नोट्स की नीड होती है आप मेंटेन करें, अगर कोई ऐसा बच्चा है जिसे नोट्स की ज़रूरत नहीं पड़ती है वो नोट्स नहीं बना सकता है। अब बात करते हैं वी ए आर सी सेक्शन की। देखो वी ए आर सी सेक्शन इतना ईजी नहीं है जितना मतलब लोग लेते हैं, बहुत ज़्यादा क्रिटिकल रीजनिंग का बहुत ज़्यादा मतलब वेटेज रहता है, इसलिए हमेशा रीडिंग और तैयारी अच्छे सोर्स से होनी चाहिए। द हिंदू से कुछ नहीं होने वाला है। बहुत सारे लोग हिंदू के एडिटोरियल पढ़ते होंगे, बहुत सारे टीचर्स भी सजेस्ट करते हैं, मैं नहीं सजेस्ट करता। रीडिंग सोर्स मैंने पाँच छः रीडिंग सोर्स मेंशन किए हैं, इसमें से आप डेली एक रीडिंग सोर्स बदल सकते हो, दो आर्टिकल तो डेली डेली आपको पढ़ने ही हैं।
Reading source New York Time हो सकता है, दी अटलांटिक हो सकता है, Scientific America, Business Week, Science Daily, Harvard magazine और फिजिक्स ऑर्गेनाइजेशन। तो ये सब जो सोर्स हैं बहुत अच्छे सोर्स हैं, रिच कंटेंट है, इनसे आप पढ़िए, रीडिंग करिए, डेफिनेटली आपकी वी ए आर सी बहुत ज़्यादा इम्प्रूव होगी। और डी I L R के लिए सेम है कि आपको स्पीड मैथ्स की नीड होगी, उसको आप मेंटेन करें। अब आते हैं फर्स्ट सेक्शन मैंने डी I L R का रखा है। तो डी I L R में क्या है कि आपको चार सेट पर डे लगाने ही लगाने हैं, because D I L R काफ़ी वा, वा, वास्ट सेक्शन है और चार सेट तो कंपलसरी है। और इसका सोर्स क्या होगा, तो सोर्स भाई आप प्रीवियस ईयर मॉक्स लगा सकते हो, previous previous year mocks I M S C L time किसी को उठा सकते हो। uh, मेरा सजेशन है कॉम्बिनेशन में लगाओ, ठीक है। और स्ट्रेटजी क्या होगी कि चार सेट मतलब दिन में कैसे करने हैं, तो एक सेट आप अर्ली मॉर्निंग कर लो, जब भी आप उठते हो उससे बीस मिनट पच्चीस मिनट पहले उठ जाओ, टाइम निकालो, एक सेट आप तब लगा दो। एक सेट आप सोने से पहले आप टारगेट कर लो कि मैं तभी सोऊंगा जब मेरा एक सेट और हो जाएगा। और दो सेट आप दिन के टाइम में कभी भी लगा सकते हो, आफ्टरनून में, लंच टाइम में, जैसा भी आपको सुटेबल हो, दो सेट आप तब लगा लेना। और मतलब डी I L R का एक क्वेश्चन मैंने अलग से क्वेश्चन ऐड किया है, ये आप देख सकते हो, अलग से क्वेश्चन ऐड किया। इसमें है कि आंसर्स नहीं देखने हैं, क्योंकि problem-solving स्किल आपकी तब डेवलप होगी जब आप अपना दिमाग लगाओगे, आप परेशान रहोगे, आप सारे तरीके आजमाओगे एक क्वेश्चन को सॉल्व करने के लिए। तो हमेशा अपनी problem-solving स्किल पे फोकस करना और आंसर मत देखना एट एनी कॉस्ट। अगर आपको मान लो कोई क्वेश्चन नहीं आ रहा है, एक दिन ट्राई करो, अभी टाइम है, इसलिए problem-solving स्किल मेंटेन करो, एक दिन ट्राई करो, दो दिन ट्राई करो, नहीं आ रहा है आंसर देख लो, तब आंसर देखो, मतलब इनिशियली इतनी जल्दी आंसर नहीं देखना है। अब आते हैं वी ए आर सी सेक्शन पे। तो रीडिंग का मैंने बता ही दिया कि आपको कौन-कौन से सोर्सेज से रीडिंग करनी है। हाँ, मतलब ऐसे डायरेक्टली रीडिंग नहीं करनी है, डेफिनेटली आप पहले कोई भी आर्टिकल आप रीड करो और रीड करने के बाद आपको उसे समराइज़ करना है कि जो आपने चीज़ पढ़ ली है आप अब समराइज़ करो अपने वर्ड्स में कि आप उस चीज़ को कैच कर पा रहे हो, समझ पा रहे हो, समराइज़ कर पा रहे हो या नहीं। ये गेम चेंजर है कि पढ़ने के बाद हमेशा समराइज़ करो। और two R C per day, two R C per day आपको अभी से सॉल्व करने हैं। ऐसा नहीं कि भाई जब हम मॉक लगाना शुरू करेंगे तब हम आर सी, तब हम आर सी प्रैक्टिस शुरू करेंगे, नहीं, आर सी की प्रैक्टिस अभी से करनी है। ऐसा नहीं है कि सिर्फ रीडिंग करके आपने छोड़ दिया काम हो गया, बिल्कुल नहीं होगा।
तो दो आरसी पर डे आपको सॉल्व करने हैं और सोर्स होगा आईएमएस स्टडी मटेरियल। देखो मैंने सीएल का देखा, मैंने टाइम का देखा, मैंने आईएमएस का देखा, जो मोस्ट क्लोज जो मेरे को आर्टिकल्स लगे, जो मोस्ट क्लोज मेरे को आरसीज लगे, वो आईएमएस के लगे। तो स्टडी मटेरियल मैं आईएमएस का ही प्रीफर करूँगा। हाँ, आप ऐसा मिक्स कर सकते हो कि आपने दो दिन आईएमएस लगाया, अब आप टाइम या सीएल पे जंप कर सकते हो, बट प्रेफरेबल आईएमएस ही है। और प्रीवियस ईयर मॉक्स आईएमएस के, उससे आपको दो आरसी पर डे सॉल्व करने हैं और एनालाइज करना है। एनालाइज में भी आप अपनी सेपरेट एक डायरी या नोटबुक बना लो जिसमें आप देखो कि आप क्या गलतियां फ्रीक्वेंट कर रहे हो जो आपको नेक्स्ट टाइम अवॉइड करनी है। और practice critical reasoning at least twice a week. तो क्रिटिकल रीजनिंग का बहुत ही क्रूशियल रोल रहता है कैट में। I know बहुत सारे लोग नहीं बताते हैं या फिर लास्ट में बोलते हैं कि ये कुछ क्रिटिकल रीजनिंग की एक्सरसाइजेस हैं वो कर लो। मैं सजेस्ट नहीं करता, मैं बोलता हूँ कि क्रिटिकल रीजनिंग शुरू से ही प्रैक्टिस करनी चाहिए एक बच्चे को, तभी आप समझ पाओगे कि ऑथर क्या कह रहा है, किस सेंस में कह रहा है, किस टोन में कह रहा है। क्रिटिकल रीजनिंग की प्रैक्टिस करो अच्छे से। और अगर हाँ क्रिटिकल रीजनिंग के आपके क्वेश्चंस नहीं मिल रहे हैं, कोई शीट नहीं मिल रही है, तो ये मेरा टेलीग्राम का लिंक है, आप मेरे को टेलीग्राम पे ज्वाइन कर लो। वहाँ पे मैं आपको आरसीज, क्रिटिकल रीजनिंग की एक्सरसाइजेस, सारा का सारा स्टडी मटेरियल मैं खुद के चैनल पे प्रोवाइड कर दूंगा, बेस्ट ऑफ द बेस्ट। और वीए जो है, वीए का भी आपको प्रैक्टिस करनी है ट्वाइस अ वीक। कभी कभी होता है कि मतलब हो जाता है, मतलब कुछ कुछ किस्मत के भी ऊपर होता है कि आपका मान लो आरसी कैट में गलत हो गया, बट फिर भी आपने वीए अच्छे से कर रखा था तो वीए आपको बचा लेगा और आपका स्कोर को मेंटेन करेगा। इसलिए वीए को बिल्कुल भी इग्नोर मत करना, शुरू से वीए को प्रैक्टिस करो और कम से कम दो दिन तो करना ही करना है वीए की प्रैक्टिस। एंड लास्ट पॉइंट तो वही है जो मैंने पहले मेंशन किया है कि अपनी मिस्टेक्स को एनालाइज करो। ओके, अब आते हैं हम क्वांट्स के सेक्शन पे। क्वांट्स का सेक्शन देखो टाइम रह गया है काफ़ी कम। क्वांट्स का सेक्शन है बहुत ज़्यादा वाइड और इसलिए क्वांट्स को आपको दो टॉपिक एक टाइम पे लेके चलना पड़ेगा। ऐसा नहीं है कि आप पहले बोलो कि पहले महीने मैं इतने अच्छे से अर्थमेटिक लगाऊंगा कि भगवान बन जाऊंगा उसका। भाई ये ना, ये सिर्फ क्लिक वेट वीडियो और थंबनेल के लिए लोग करते हैं कि भगवान बन जाओ अर्थमेटिक के, चार चार क्वेश्चन आएंगे, चार सॉल्व करके चला आऊँगा। ये सिर्फ बातें होती हैं व्यूज़ के लिए। इसलिए सारे के सारे टॉपिक्स को कवर करना है और उसका रीज़न भी मैं आपको बताऊंगा। मान लीजिए कैट कैट में अर्थमेटिक और अलजेब्रा का मेजर पोर्शन है, उसके अलावा जेट होगा, सी मैट होगा, स्नैप होगा और एन मैट होगा, उनमें क्या करोगे? उनमें तो मतलब स्टैटिक्स बदल जाएगी ना। इसलिए किसी की बातों में ना आए, पूरा का पूरा ब्रॉड कवर करें। और एक बात कि बेसिक्स अपने बहुत ज़्यादा स्ट्रांग रखें, बेसिक्स हमेशा, और सारे सारे जो पोर्शंस हैं ज्योमेट्री, अलजेब्रा, अर्थमेटिक्स, सबके बेसिक्स स्ट्रांग रखने हैं। ये डेफिनेटली आपको जो अदर मैनेजमेंट एग्जाम्स होते हैं उसमें आपका हुक्म का इक्का बन के उभरेगा। इसलिए बेसिक्स स्ट्रॉन्ग रखो। दूसरी चीज़ है कि जो अर्थमेटिक के साथ आप नंबर सिस्टम कर सकते हैं या फिर मॉडर्न मैथ इंक्लूड कर सकते हैं, जैसी भी आपकी मर्जी हो। मतलब दो सेक्शंस एक साथ लेके चल रहे हैं ताकि लास्ट तक आप सिलेबस ख़त्म कर सको और रिवाइज भी तो करना है ना, इसलिए। एलजेब्रा मैंने सेपरेट रखा है। देखो एलजेब्रा थोड़ा सा वाइड है, तो एलजेब्रा थोड़ा सा ब्रॉड है और डिपेंड करेगा कि किसका मतलब कुछ बच्चों का एलजेब्रा शुरू से अच्छा है तो वो उसके साथ नंबर सिस्टम या मॉडर्न मैथ इंक्लूड कर सकते हैं, ज्योमेट्री भी इंक्लूड कर सकते हैं, या फिर आप एलजेब्रा सेपरेट भी कर सकते हो। देन मैंने ज्योमेट्री और मॉडर्न मॉडर्न मैथ्स को साथ में रखा है। इन चीज़ों का आप ध्यान रखें और ऐसे ही तैयारी करें जैसे मैंने बताया। डेफिनेटली आपको एक अच्छा बी स्कूल मिल जाएगा अगर आप ये स्ट्रेटजी फॉलो करते हैं। अब मैंने क्वांट्स में कुछ चीज़ें लिखी हुई हैं। पहला तो आपको स्पीड मैथ की प्रैक्टिस करनी है, क्वालिटी क्वेश्चंस लगाने हैं। ऐसा नहीं है कि मतलब कि आप दिन के पचास क्वेश्चन लगा रहे हो लेकिन वो क्वेश्चन ही कैट लेवल के नहीं है तो उसका कोई फ़ायदा नहीं है, वेस्ट ऑफ टाइम है और आपको मतलब कैट में कोई भी हेल्प नहीं करेगा ऐसा। इसलिए क्वालिटी क्वेश्चन लगाओ और अगर आपको ये क्वालिटी क्वेश्चंस नहीं मिल रहे हैं आ, मुझे टेलीग्राम पे ज्वाइन करो, मैं आपको क्वालिटी क्वेश्चन प्रोवाइड करूँगा हर सब्जेक्ट के टोटल। और रिवीजन बहुत ज़्यादा कंपलसरी है, ऐसा नहीं है कि आपने एक टॉपिक एक बार लगा लिया काम हो गया। रिवीजन करना है आपको, अच्छे से रिवाइज करना है। और अर्थमेटिक और अलजेब्रा तो इतना वास्ट पोर्शन है कि रिवीजन इसमें तो रिक्वायर होगा ही होगा। रिवीजन अच्छे से करो और क्वालिटी क्वेश्चंस को लगाओ। हमेशा याद रखो कि आन क्वेश्चन सॉल्व करने पे ध्यान नहीं देना है, ध्यान देना है कि आप उसमें जो कॉन्सेप्ट यूज़ हो रहा है उसको लगा पा रहे हो पर्टिकुलर क्वेश्चन में या नहीं। Problem-solving स्किल्स पे अपनी फोकस करो। हमेशा कोशिश करो कि मैं क्वेश्चन सॉल्व करूँ, ना कि आंसर देख के अपना क्वेश्चन काउंट बढ़ा लूँ। ये चीज़ हमेशा याद रखना, वरना कैट के लास्ट में आप बहुत ज़्यादा प्रेशर में रहने वाले हो, परेशान रहने वाले हो। और आपको अपना पेस है वो डे वन से मेंटेन करना है। ऐसा नहीं है कि अभी आप जून चल रहा है, जुलाई चल रहा है तो थोड़ा आप नॉर्मल रहो, लास्ट में आके बहुत ज़्यादा पैनिक हो जाओ। पहले दिन से प्रेशर लो, पहले दिन से अपना पेस मेंटेन रखो ताकि लास्ट में आप एक अच्छे माइंड से अपना एग्ज़ाम देने जा सको। Cover all topics and build your basics. सारे के सारे टॉपिक्स को कवर करना है, अपना बेसिक्स बनाना है, बिकॉज आपको पता है कि अगर आप अपना बेसिक नहीं बनाओगे किसी सेक्शन का तो वो आपका जो ओमेट्स होगा, अदर मैनेजमेंट एग्जाम होगा, उसमें आपको बहुत ज़्यादा पेनफुल रहेगा। इसलिए बेसिक्स को अपना बहुत ज़्यादा स्ट्रॉन्ग रखो और सारे टॉपिक्स को कवर करो। क्वेश्चन मैंने ऐड किया है, एक रिवीजन करना है, प्रैक्टिस करनी है, क्वालिटी क्वेश्चन लगाने हैं और यही मैटर करेगा क्वांट्स में। ये मैटर नहीं करेगा कि मतलब आपने टाइम से टाइम की शीट लगाई, सीएल की शीट लगाई या फिर आपने आईएमएस की शीट लगाई। मैटर ये करेगा आपने क्वालिटी क्वेश्चंस लगाए और अच्छे से रिवीजन किया।
और लास्ट में एक मैंने कोट ऐड किया है, the mind is just like a muscle, the more you exercise it the stronger it gets. बिल्कुल यही मैंने पहले भी मेंशन किया है कि आपको शुरू से प्रेशर लेना है, अपने माइंड को ट्रेन करना है ताकि लास्ट में जो प्रेशर आए वो आप अच्छे से हैंडल कर सको। ओके, और अगर कोई भी आपको क्वेश्चन है, क्यूरीज हैं, मेरे को कमेंट सेक्शन में कमेंट कर सकते हो। टेलीग्राम आप ज्वाइन कर सकते हो, टेलीग्राम पे पर्सनली मुझसे बात कर सकते हो, मैसेज कर सकते हो। जो भी आपको स्टडी मटेरियल चाहिए आप मेरे को बताइए, मैं आपको प्रोवाइड करूँगा अच्छे से अच्छा। सो, आज की वीडियो में इतना ही। अगर आपको वीडियो पसंद आई हो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करो, वीडियो को लाइक करो और शेयर करो अपने दोस्तों के साथ। Thank you.